हेलो फ्रेंड्स, तो Testbook रक्षाबंधन के शुभ अवसर पर लेकर के आया हुआ है Safalta Bandhan Sale, जिसमें आप Testbook का ईयरली पास खरीद सकते हैं और जिसमें 580 प्लस एग्ज़ाम्स और 44,000 मॉक प्लस मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे। और ये 499 का जनरली मिलता है। अगर आप हमारा कोड यूज़ करते हैं STENO तो आप उसमें 20% ऑफ पाएंगे। आप इसे सिर्फ 400 में बाई कर सकते हैं। तो आप इसको बाई करिए, और क्योंकि ये ऑफ़र सिर्फ 9th August to 11th August तक के लिए है, तो आप इसे बाई कर लीजिए और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया। Hello friends, welcome back to our YouTube channel. तो आपकी स्क्रीन पर ये नोटिफिकेशन दिख रहा है जो कि MINISTRY OF HOME AFFAIRS के directorate general of BSF यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स आया हुआ है। इसमें जो वैकेंसी आई है वो आई है दो पोस्टों के लिए, जिसमें कि दो पोस्ट जो है वो है, एक है एएसआई की यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, जो कि एएसआई स्टेनो होता है, और हेड कांस्टेबल की आई हुई है मिनिस्ट्रियल में। तो यानी कि हेड कांस्टेबल और एएसआई स्टेनो की वैकेंसी है ये, जिसमें कि आप की स्क्रीन पे ये जो नोटिफिकेशन दिख रहा है ये आपको नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो जो एएसआई स्टेनो है उसमें जो टोटल वैकेंसी है वो इस बार बहुत ही कम आई है और सिर्फ एक कैटेगरी में आई हुई है, एसटी कैटेगरी में टोटल 11 वैकेंसी आई हुई है। और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में टोटल 312 वैकेंसी आई हुई है, जिसमें एक सौ चौवन जनरल की, इकतालीस ई डब्ल्यू एस की, sixty five O B C, thirty eight S C और फोर्टीन एस टी की है। तो ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है। और ये देखिए नोट में नीचे लिखा हुआ हुआ है कि vacancies are subject to change due to administrative reasons, तो यानी एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन से ये वैकेंसी के जो नंबर है वो चेंज भी हो सकते हैं, तो बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं, मतलब मे इंक्रीज़ और डिक्रीज़। तो ये देखिए, और इसमें जो ये पोस्ट है वो काफ़ी अच्छे लेवल का है, यानी एएसआई स्टेनो की जो पोस्ट है वो लेवल 5 की जॉब है, यानी कि जो आपकी सैलरी होगी इसमें वो लगभग 45,000 होगी। और जो मिनिस्ट्रियल हेड कांस्टेबल की वैकेंसी है ये लेवल 4 की है, जिसमें आपकी अप्रॉक्स में 38,000 आपकी ये मिलेगी, मतलब सैलरी। और सबसे बढ़िया बात यह है कि जो बीएसएफ के लोग होते हैं इनका एक तो रेपुटेड जॉब है, क्योंकि ये पैरामिलिट्री से बिलोंग करते हैं, और साथ ही साथ इसमें जो कैंटीन वगैरह की सुविधा होती है और मतलब प्रेस्टीजियस जॉब भी है और आपको सुविधाएँ भी अच्छी मिलती हैं। तो इसके लिए जो आपको एलिजिबिलिटी चाहिए वो नेशनल सिटीजन, नेशनैलिटी या सिटीजनशिप में वो इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। एज लिमिट जो है वो 18 से 25 साल होना चाहिए, इसके बीच में ही के लोगों को, यानी 18 वर्ष से कम और 25 वर्ष से ज़्यादा की उम्र वाले लोगों को लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
और इसमें जो एज है वो सिक्स सितंबर को काउंट किया जाएगा, six September twenty twenty two को काउंट किया जाएगा। फिर इसके देखिए आपको आगे ये दिख रहा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर, जिसमें कि ए एस I स्टेनो के लिए और हेड कांस्टेबल दोनों के लिए इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से। साथ ही साथ Stenographer के लिए शॉर्ट हैंड आनी चाहिए और शॉर्ट हैंड में 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड या तो इंग्लिश या तो हिंदी, जो भी आप चाहें दोनों में से कोई भी ऑप्ट कर सकते हैं, तो वो होना चाहिए। और सेम वही एसएससी वाला टाइमिंग रहेगा, टेन मिनट का डिक्टेशन, सिक्सटी फाइव मिनट हिंदी के लिए, फिफ्टी मिनट इंग्लिश के लिए, ट्रांसक्रिप्शन के लिए ये है। और टाइपिंग में जो हेड कांस्टेबल की है उसमें थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट या तो इंग्लिश आप चूज़ करेंगे तो इंग्लिश के लिए थर्टी फाइव वर्ड मिनट और थर्टी वर्ड पर मिनट होता है हिंदी के लिए। तो ये आपको पूरा दस मिनट का टाइपिंग होगा। तो ये आपका मांगा हुआ है स्किल में। और साथ ही साथ इसमें एक और जो एडिशनल चीज़ होती है नॉर्मल वैकेंसी से, वो होता है हाइट और वेट का। तो हाइट, वेट और चेस्ट का। तो देखिए हाइट में मेल के लिए 165 होना चाहिए जनरल कैटेगरी के मेल्स के लिए, और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर, ये मिनिमम हाइट होनी चाहिए। चेस्ट के लिए 77 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेड और 82 सेंटीमीटर एक्सपेंडेड, तो ये होना चाहिए जनरल ओबीसी, एससी, ईडब्ल्यूएस के लिए। एसटी कैटेगरी के लिए थोड़ी छूट दी जाती है। तो ये हाँ, और weight as per standard to the height and medical standard के हिसाब से इनके होना चाहिए। और आई साइट होनी चाहिए सिक्स बाई सिक्स की, बेटर है ये आपके लिए। तो टैटू वगैरह नहीं होना चाहिए। ये सब सारी चीज़ें हैं, आप नोटिफिकेशन इत्मीनान से आराम से पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें देखिए दो फेज़ में इसमें आपके आपका टेस्ट होगा, जिसमें फर्स्ट फेज़ में रिटन एग्जाम होगा, सेकंड फेज़ में फिजिकल मेजरमेंट, शॉर्ट हैंड जो एस I स्टेनो के लिए भरेंगे उनके लिए शॉर्ट हैंड टेस्ट, जो हेड कांस्टेबल के लिए भरेंगे उनके लिए टाइपिंग टेस्ट, फिर डॉक्यूमेंटेशन यानी कि चेकिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन। तो इतनी सारी चीज़ें होंगी। अब देखिए रिटन एग्जामिनेशन में पार्ट, उसमें फाइव पार्ट्स में मतलब पेपर आएगा आपका। पेपर तो एक ही रहेगा लेकिन पांच उसमें सेक्शंस रहेंगे। तो देखिए हिंदी या इंग्लिश जो लैंग्वेज आप चूज़ करेंगे, हाँ तो फॉर्म फिल करते टाइम में ध्यान दीजिएगा कि लैंग्वेज आपको जो चूज़ करना है उसमें आप जिसमें कंफर्टेबल हो, मैक्सिमम जो नॉर्थ इंडिया के लोग होते हैं वो हिंदी में कंफर्टेबल होते हैं, तो हिंदी चूज़ कर सकते हैं। तो ये आपको बेनिफिट करेगा। ट्वेंटी क्वेश्चंस जो रहेंगे, आप अगर हिंदी सेलेक्ट करते हैं तो आप मैक्सिमम उसमें सही कर ले जाएंगे। और बाकी अदर स्टेट वाले जो लोग हैं जहाँ पे हिंदी उनका मदर टंग नहीं है तो उसको आप मतलब इंग्लिश चूज़ कर सकते हैं। तो आप देखिए अब जनरल इंटेलिजेंस का twenty questions, numerical aptitude twenty, clerical aptitude twenty, basic computer knowledge twenty. तो हंड्रेड मार्क्स के टोटल इसमें देखिए ये जो अनरिजर्व को मिनिमम थर्टी फाइव परसेंट नंबर लाना है, O B C S C S T के लिए थर्टी थ्री परसेंट। तो ये सारा दिया हुआ। फेज़ टू में देखिए फिजिकल मेजरमेंट जो पहले ही बताया गया, स्टेनोग्राफी टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट, ये फिर फिर डॉक्यूमेंटेशन, तो डॉक्यूमेंटेशन जैसे जनरल सब में होता है वैसे ही होना चाहिए। हाँ, अब यहाँ पे आता है मेडिकल का। तो मेडिकल के लिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, तो इसको इसके लिए आपको बुलाया जाएगा, तो आप उसके लिए निश्चिंत रहिए, कोई इसमें बहुत ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। आप अभी पहले रिटर्न की तैयारी करिए और टाइपिंग की तैयारी करिए, फिर फाइनल मेरिट लिस्ट इसके बाद बनेगी और फिर फाइनल सिलेक्शन होगा। तो इसको आप अप्लाई कर सकते हैं एट्थ ऑफ अगस्त बारह बज के एक मिनट रात्रि से और छः सितंबर तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड में ही सिर्फ एप्लीकेशन स्वीकार किया जाएगा। तो इसको आप अप्लाई कर दीजिए और आप अच्छे से अपनी तैयारी करिए। इसमें सेंटर्स बने हुए हैं, सेंटर्स इसमें आप देख के, हाँ सबसे मेन जो बात है ध्यान रखने वाला वो बस एक ही है कि आपको फॉर्म फिल करते टाइम में जो लैंग्वेज चूज़ करना है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को नुकसान कर जाता है, तो वो ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ये था नोटिफिकेशन और ये आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आराम से इत्मीनान से डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।